Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ 100 रुपये में मिलने वाले EDIBLE GLITTER की रेसिपी, जिसे हम 1 रुपये में बनाकर रेडी करेंगे। और ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही ईजी तरीके से आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी क्लिक कर दें। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक पैन, इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच कॉर्नस्टार्च या फिर कॉर्नफ्लावर। इसमें डाल देंगे 1 कप पानी। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। पहले थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम पूरा पानी ऐड कर देंगे। अगर आप 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ले रहे हैं तो आपको पानी भी 1 कप लेना होगा। अगर आप 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ले रहे हैं तो पानी भी 2 कप जाएगा। इस तरह से आपको मेजरमेंट लेना है। आप ज़्यादा भी बना सकते हैं और आप कम भी बना सकते हैं। तो ये मैं अभी कम बना रही हूँ। तो इसे मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे रख देंगे चूल्हे के ऊपर और इसे हमें पकाना है स्टार्टिंग में बिल्कुल लो फ्लेम पर। और जब ये पकना स्टार्ट हो जाएगा तो गैस का जो फ्लेम है वो हम मीडियम पर कर देंगे। तो आप इसे इस तरह से चलाते हुए पकाएं। तो ये देखिए, ये पहले से ट्रांसपेरेंट हो गया है, इसका मतलब है कि ये पकना स्टार्ट हो गया है। तो गैस का जो फ्लेम है वो अब हम मीडियम पर कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे जब तक ये थोड़ा सा थिक नहीं हो जाता। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो कैसी होनी चाहिए वो मैं आपको अभी दिखाऊंगी आगे। तो ये देखिए, ये काफ़ी ग्लॉसी हो गया। इसके किनारों पर आप देख सकते हैं इस तरह से पपड़ी जम गई है। तो बस ये बिल्कुल परफेक्ट है। जब इसके किनारों पर पपड़ी जमने लगे तो आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे बोल में। तो आपको जितने कलर में इसे बनाना है आप उतने बोल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मैं यहाँ पे 2 कलर में बनाने वाली हूँ, तो इसे दोनों बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे हम। तो इसमें मैं डाल रही हूँ रेड फूड कलर, ये मैंने जेल कलर लिया है, इसे डालकर मिक्स करेंगे। तो ये रेड कलर का हो गया और इसमें मैं डालूँगी ब्लू कलर, इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, दोनों को मैंने मिक्स कर लिया है। इसके बाद हमें चाहिए होगा एक प्लास्टिक शीट, आप कोई सी भी ले सकते हैं। ये मैंने जो कपड़ों वाली प्लास्टिक की शीट आती है ये वही ली है मैंने वॉश करके। और इसके ऊपर हम इस तरह से इसे फैला देंगे। आप ब्रश की हेल्प से भी फैला सकते हैं या फिर आप इसे स्पून की हेल्प से भी फैला सकते हैं। और आपको नहीं तो बहुत ज़्यादा पतला करना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा मोटा करना है। अगर आप इसे मोटा करेंगे तो सूखने में भी टाइम लगेगा और ठीक से ग्राइंड भी नहीं होगा। और अगर आप इसे बहुत पतला फैला देंगे तो ये फिर सूखने के बाद ये प्लास्टिक से निकलेगा नहीं। तो इसे रख देंगे हम सूखने के लिए। और आप चाहें तो इसे पंखे में भी सुखा सकते हैं। अगर आप इसे धूप में सुखाएंगे तो इसका जो कलर है वो थोड़ा डल हो सकता है, तो इसलिए आप इसे पंखे में ही सुखाएं।
इसे रख देंगे 4 से 5 घंटे के लिए सूखने के लिए। ये देखिए ये पूरा सूख चुका है। यहाँ पर टोटल 5 घंटे हो गए हैं। ये देखिए बहुत ही ईजिली ये निकल आ रहा है। इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे इसमें से। इसके बाद हम इसे डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में। इस तरह से तोड़कर आप इसे डाल दें और इसे ग्राइंड कर लेंगे हम। तो ये देखिए इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है और हमारा जो ब्लू ग्लिटर है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखिए बहुत ही ईजिली बन गया और आप देख सकते हैं कि बहुत ही परफेक्ट बना है। इसी तरह से रेड वाला भी हम निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ऊपर वाली साइड है जो हमने इसे शीट पर फैलाया था, तो ये ऊपर की साइड है जिसपे बिल्कुल भी शाइन नहीं है और ये नीचे की साइड है जो प्लास्टिक में चिपकी हुई थी और इसमें काफ़ी आपको शाइन दिख रही है। तो इसी को जब हम ग्राइंड करते हैं तो इसी से ग्लिटर इफेक्ट आता है, वो शाइन आती है ग्लिटर में। ये देखिए इस तरफ बिल्कुल भी शाइन नहीं है और इधर आपको शाइन दिख रही होगी। तो इसे ग्राइंड करते हैं तो हमारा इसी से ग्लिटर इफेक्ट आ जाता है। तो अब हम इसे भी डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में और इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे। और आप चाहें तो आप इसे स्ट्रेन भी कर सकते हैं। अगर आपका बहुत ही मोटा मोटा पिस रहा है, अगर आपके मिक्सर में ठीक से नहीं पिस रहा है तो आप इसे स्ट्रेन भी कर सकते हैं। तो ये हमारा ग्लिटर बन के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं कि बहुत ही परफेक्ट बना है। तो आप भी इसे घर पर ट्राई करें और अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then bye bye, take care.